जी तो जनाब अभी हम वापसी पे जा रहे हैं Baboon Top. अगले दिन हमारी वापसी हो रही है सुबह साढ़े नौ बजे। तो यहाँ पे भी एक चीज़ है, कल आपको थकावट और परेशानी में नहीं सही दिखा सका था, जहाँ से मैं आखिरी मोड़ चढ़ा था। तो अब मैं दिखा तो देता हूँ, लेकिन वो जहाँ पे मैं खड़ा हूँ इससे आगे नहीं मैं जा सकता। नीचे ज़मीन की कंडीशन जो है ना, मैं दिखाता हूँ आपको। ये जनाब बहुत ही ज़्यादा ढलान है, खड़ी ढलान है। तो ये जनाब जहाँ मेरी फिंगर है ना, ये पत्थर की चट्टान के बिल्कुल साथ साथ। ये देखें जनाब, इस पे एक तो ये गीला रास्ता है, खासी नमी है। इस पे पाँव रखने की ना कोई ज़रा सी भी इतनी जगह नहीं है जो स्ट्रेट हो इस तरह, जैसे वो ट्रैक बना हुआ है, यानी ऐसे और ऐसे। ये जनाब बिल्कुल ऐसे है। तो यहाँ से मैं ऊपर चढ़ा हूँ, यहाँ जहाँ मेरा नाखून है इस टाइम। तो बाकी ये बाएं हाथ पीछे को रास्ता बेंड हो रहा है, मैं अभी दूर जाके आपको थोड़ा सा दिखा सकता हूँ। अब वो मसला ये है कि वो रास्ता बेंड होगा ना, ये जो मट्टी है ना इसके पीछे इस तरह गहरा होता चला जाता है, तो वो चट्टानों तक जाता है। ये देख सकते हैं आप, ये ये जनाब ये बड़ा खौफनाक ट्रैक है। ट्रैक तो ये है ही नहीं है, इसको ट्रैक करना भी गलती है। तो यहाँ से जनाब मैं कल ऊपर चढ़ा था, ये जहाँ जहाँ मेरी उंगली है वो पत्थर के आखिरी सिरे तक, उसके बाद इस तरह मैं घूमता है तो वो जहाँ पे ये मेरी उंगली है ना ट्रैक की इसके, और ये जो मेरी उंगली इसके दरमियान में पानी रिस रहा था थोड़ा, तो कल मेरा प्यास एंड हो गया था बिल्कुल ही। तो वहाँ मैंने पत्थरों से होंठ लगा लगा के कि दस पंद्रह मिनट चूसता रहा उनको, तो मेरा गुजारा हो गया। अभी हम अभी हम यहाँ से बाइक पे जाएंगे दोनों भाई दोस्त, इस तरह नीचे। ये ट्रैक आप देख सकते हैं, ये जा रहा है, वो आगे नज़र आ रहा है। तो ये मैं आपको बबून का जनरल व्यू दिखाता हूँ ज़रा हाइट एरिया से, जितना हमने सफ़र तय किया ना यहाँ तक आने में वापसी का, वो सारा इसमें कवर हो जाएगा एक ही शॉट में। वो जनाब खैमे लगे हैं, ये तकरीबन एक से डेढ़ किलोमीटर की दूरी होगी इस्लाम भाई।
नहीं नहीं चार किलोमीटर पड़ता है।
हाँ। नोट किया आपने? ये जनाब खैमे हैं। मसला वही है, मेरी स्क्रीन पे धूप पड़ी है लेकिन नज़र आ रहे हैं मुझे थोड़े थोड़े। ये जनाब जिग जैग होता है ट्रैक है, वो सामने ना एक ग्लेशियर है। ये यहाँ पे मैं कुछ तस्वीर बनाई है, अभी टाइम की कमी तो नहीं है हमारे पास, लेकिन मैं चले यहाँ से भी आपको थोड़ा सा व्यू दिखा देता हूँ। इस तरह का मैंने ख़ुद भी नहीं देखा अभी कि इस तरफ क्या चीज़ है। मुझे थोड़ा सा और ऊपर जाना पड़ेगा।
यहाँ तक। वाह वाह, ये तो मैंने देखा ही अब। सुबहान अल्लाह। ये देख सकते हैं आप व्यू। ये ऊपर बर्फ़ जमी है, ग्लेशियर है। ये बहुत दूर है मेरे से, ये कम अज़ कम भी दस किलोमीटर से ज़्यादा है। भी जाए बगैर जिग जैग के। ये बड़ा शानदार व्यू है, ये आप देख सकते हैं। अभी मैं थोड़ा सा और दिखाता हूँ आपको, मैंने ख़ुद भी नहीं देखा ये वाला एरिया। ये मैं अब दूसरी पहाड़ी पे जा रहा हूँ, थोड़ा सा भाग के। सांस का भी इशू है, लेकिन टाइम का भी इशू है हमारे साथ। ये जनाब रेड रेड पौधे हैं, इन पे कोरा जमा हुआ था, अभी अभी ख़त्म हुआ है। उसकी मैं तस्वीर व्लाग ज़्यादा बनाया हुआ आपको दिखाऊंगा बाद में। ये जनाब तकरीबन इस तरह की खड़ी चढ़ाई है जो पीछे मैंने चढ़ी है। ये देखें, ये पहाड़ है बहुत बड़ा है। ये जहाँ से बारह तेरह किलोमीटर पीछे ऑफ रोड शुरू होता है ना, वहाँ पे जाके इसका दूसरा सिरा मिलता है, वहीं से हम आए हैं। वो इसकी निशानी याद रखी हुई थी। ये जनाब जनरल ट्रैक है, ये आर्मी ने बनाया एक साल के अंदर, पंद्रह सोलह किलोमीटर का ऑफ ट्रैक है। ये जनाब केरन सेक्टर का मुतबादिल है, भारत से मुकाबला करने के लिए अगर दूसरे ट्रैक पे खुदा ना खास्ता कोई दफाई मसला पेश आता है तो उसके लिए फिर जनाब जागरा कुटन से ये ट्रैक यूज़ किया जाएगा मुतबादिल। या यहाँ से होता हुआ यहाँ से खैमों की तरफ जाता है, खैमों से थोड़ा सा दाएं हाथ, फिर वो जो पीछे सामने पहाड़ है उन तक जाता है। तो उसके नीचे सारी आर्मी है। हमने तसल्ली की थी कि यहाँ ड्रोन उड़ाने में कोई इशू ना हो, तो हमने कुछ ड्रोन शॉट्स लिए हैं। मैं कोशिश करूँगा इसी वीडियो के साथ ऐड करके दिखाऊँ या अलग से, जैसे भी मुमकिन हुआ मेरे लिए। तो अभी हमारा स्टार्ट है। यहाँ मेरे पीछे का व्यू भी देख सकते हैं, सर्दी भी है। तो अब जैसे जैसे तराई नीचे उतरेंगे सर्दी कम होती जाएगी। गर्म ट्रैक सूट पहना हुआ है मैंने, गर्म मफरल है, गर्म टोपी है, तो मुनासिब लिबास मेरा। ये मेरे प्यारे से दोस्त हैं, ना इनका मेरे बगैर दिल लगता ना मेरा इनके बगैर। हम तो रास्ते में चंद फुट ही आगे पीछे होते हैं बस। जी मैं वही दिखा रहा हूँ। यहाँ पे बकरे के बाल पड़े हैं, कहाँ से आए हैं। चलो ठीक है, हम साथ साथ आपको गाइड करते रहेंगे, वीडियो लंबी हो रही है। तो चलो अरसलान भाई चले, चलो ठीक है, ओके जनाब, सभी व्यूवर को अस्सलाम वालेकुम।